वेलकम टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू माय नीव व्लोग अस्सलाम अलेकुम तो नहां पर मैं नाश्ता बना रही हूं नाश्ते में अज बन रहा था पोहा बहुत दिनों बाद पोहा बन रहा है तो बहुत दिनों बाद खाएंगी भी एर एक्चलिन न मुझे कल से क्रे लाल मिर्ची डाल देते हैं लेकिन अच्छा बना था अच्छा ही लग रहा था लाल मिर्ची में खेट नाश्ता और हो गया था हमारा और अभी जो ना मैंने काबुली चैनल पानी में भीगो के रखा हूआ है यह कल मेको बनाना है कल नाश्ते में इंशालला कुछ इस बोटल में ना मैंने थोड़ी से चावल डाले और फिर नमक डालके और इसको मैं पैक करके रख रही हूँ ताकि नमक गीला ना होई से चावल डाले हूँ आज मैं एक रेसिपी ट्राइ करने वाली हूँ और आपसे शेर कर रही हूँ मैं फॉर्स टाइम बना रही हूँ एक्छली ये recipe जो मैं बनारी हुण है हमने जो इना इक hotel में खायते अब जाहिर सी बात है hotel का जो खाने का look होता है वो एकदम अलग गया आता है एकदम मतलब restaurant है भाई hotel है तो वैसे ही है आप घर का तो घर का ही होता है खेर कोशिश करूँगी कि बिल्कुल वैसे ही बने जैसा हमने होटल में खाय था अब मेरे पास वीडियो नहीं है ने तो फिर मैं वो वीडियो अगर होती तो फिर मैं आपको बताती थी अच्छली मैंने इस्टाग्राम पर पोस्ट किये वी यह वो वीडियो लेकिन अब मेरे गैलेरी में से वो वीडियो जो एना डिलेड हो चुकी तो मैं इसमें आड नहीं की ने तो फिक करती थी फिर वही रेसिपी मैं आज आपसे शेयर करने वाली हो स्टेप बाइस अब देखे अच्छी वनी तो आप लोग भी जरूर से बना के ट्राइ करें फिलाल मैं आपसे रेसिपी शेयर करती हो के तो यहाँ पर देखे मैंने दो बड़ी साइस की टमाटर ले लिये दो बड़ी मैं नहीं बता रही हूं मैं लेकिन हाँ टमाटर प्यास का मैंने बता दिया तो बस यहाँ पर देखे मैंने टमाटर प्यास इसे लंबे-लंबे कट कर लिए और यहां से न मैं जरूरत की सारी चीज़े निकाल लूँगी तो अरे हाँ मैं क्या हाँ बना रही हूं नामी नही वी चीज़े में इसमें आड करें। टमाटर प्यास, अद्रग लिसन और यहां तक कि मैंने इसमें बदाम भी डाल दिया। तेल मैं इसमें बाद में दालूँगी पहला मैंने सोचा कि टमाटर और प्यास को थोड़ा सा सुका लेते हैं। यहांसे मैं सारे स्कралव मसाले निकाल के ले ले लेते हू। और शफावे JS. तो यहांपर सबसे पहला जो इना ग्रेवी की तयारी करी हूँ है। तो यहांपर मैंने निकाल लै। एक मैगी क्यूब्ग और स्क पैसिसमें में ले लेना है। जालो की कॉंटिटी मैंने अपने मेजरमेंट से लिए वे हुए जितना हम तीका अफिका खाते उसे साफ से सारे मसाले लिए वे हैं अब जाके जो हैना मैंने टमाटर और प्यास में तेल थोड़ा सा डाला लगबक एक चमस डाला होगा और इसको फिर मैंने फ्राइ कर लेना है अच्छे सब्सक्राइब टमाटर प्यास एकदम सॉफ्ट होनी चीए और इहां पर जो हैना मैं धन्या निकाल के ले रही हूँ क्य जो हैना यह प्यास टमाटर अदर ग्लेसन बदाम को जो है मैंने थोड़ा सा पानी डाल के पीस लिया अच्छे से और उसी सेम कडाई में जो हैना तेल ले लेना है अच्छा खासा हां क्यूंके जब हमने यह डिश खाई थी ना होटेल में तो ग्रेवी पे तेल बहुत सारा तो मैंने चाहती कि कोई कमी पड़े मैं तो फिर बे अंदाजे से जो है ना यह बना रही हूँ I hope कि यह सेम वैसे ही बने तो बस फिर मैंने तेल ले लिया था उसमें जो पीसा और मसाला था वो डाल दिया था और धकर के भूना अच्छे से फिर इसमें मैंने मैगी क्यूब डाली और बताएवे सारे मसाले इसमें आड के पॉर्डर मसाले और इसको मैंने अभी मिक्स करना है बहुत अच्छे से और मसाली की बहुत अच्छे से मुझे भुनाई करनी है ठीक है तो ग्रेवी का कलर है ना रेड होना चीए ना के ओरेंज तो फिर मैंने इसमें रेड ट नमक और पानी के अंदर आफ बोइल करना है ना के फूल बोइल। और यहां पर मैंने बिर्यानी राइस ले ली हैं और मैंने यहां पर जो एप चावलो के लिए पानी चड़ा है इसवे चुछ मुझे ठोड़ा सा तेल डाल देना है नमक बानी में बोईल ले लेना है और यहाँ पर जो इना मैं अभी ग्रीन हनियन जो होता है ना हरी प्यास जिसको भोलेंगे पत्ती भोलेंगे उसको में एक तुम परीबरीं चॉप करके ले रही हो और यहाँ पर दही जो इना लेकर आया है भाइट से अच्छली दो-ती निन से मैं सोचरी गर में दही जमाँ लेकिन टाइम नहीं मिल रहा है या फिर मैं भूल जारी पता नहीं मसाला मैंने बहुत अच्छे से जो इना ग्रेवी का भूना है आप देख सकते हो तेल पूरा एक्स्ट्रा उपर आ चुका है अच्छा मैंने नमक इसमें आट किया है और दही डाली है नमक मैं शुरुआत में डालना भूल चुकी थी फिर अब भी डाला मैंने कोई बात नहीं और दही के साथ जो ना मसाला अच्छे से मिक्स कर लेना है उसके बाद मैंने जो इना इसमें कस्तोरी मेती का पॉडर एट किया हुआ था और फिर मैंने मसाले को पकने रखा हुआ है दुबारा और यहाँ पर जो है पानी में बॉइल आ गया था मसाले में जो ना मैंने ये बॉइल चिकन का पानी आट किया मैंने ग्रेवी वैसे जो ना ज्यादा पतली नहीं होनी चाहिए मेडियम होनी चाहिए ठीके और बस फिर टेस्ट करके देखा तो बहुत मजी की लग ली थी ग्रेवी और मैंने बस धक के पकने के लिए रखाया और यहां पर बॉइल चिकन में मैंने चिकन तंदोरी मसाला डाला हुआ है और इसको मिक्स करके फिलाल साइड में रखाया मैंने उसको बात में शिवलो फ्राई करेंगे लेकिन यहां पर जो मैं खबसा राइस बना रही हो पहला यह देख ले, मैंने ना तेल और गी दोनों सेम पॉंटिटी में ली थी, इसमें ना चिकन के दो मैगी क्यूब डाले, और फिर इसमें नॉर्मल जो जीरा होता है ना वो डाला मैंने, दो चम्मत जीरे के डाले, उसके बाद बॉयल किये वे राइस इसमें एड कर रही आई फ्लेम पे इसको पूरे टाइम में पकाऊंगी, क्योंकि जो चावल जो होते ना नरम नहीं होते, मतलब जो राइस बनता है, यह नरम नहीं होता है, इससे थोड़ा कड़की होने चाहिए, और इसके बाद अभी जो ना मैं चिकन को जो हे शेलो फ्राई कर लीती हूँ, कम मैंने तेल लिया, और बस यह चिकन को अल्टी पल्टी करके सेख लेना है, ज्यादा तो पकानी को वैसे जोरुत नहीं है, क्योंकि देखे, मैंने पहले इसको बॉइल किया, अब मैं इसको शेलो फ्राई करी हूँ, उसके बाद फिर इसको हम आज पे भी थोड़ा-थोड का, ठीक है, तो ज्यादा नहीं सेखना है, तो फिर ही जल जाएगा, एक्चुली मेरे साथ ऐसी हुआ, कुछ-कुछ चिकन के जो पीसी से न, वो थोड़े से जल गएते, और अभी जो है, आता है टाइम खाने का, क्योंकि ये खबसारा इसा होता न, जैसे बना वैसे सर्फ क कि बन्दा पेड भरके खा सकता, नाम नहीं रखेंगा, मतलब अच्छा बनाए, चले इस बहाने कुछ नया है, तो ट्राइ करें, तो आए दिन, वही रिपीट करो, दो दिन पहला खाए, फिर दो-तिन दिन बाद वही चीज बनाओ, कोशिश करते रहनी चीए, नया-नया रे आज बहुत गड़़ होई थी, एक्चुलिए आज मशीन भी लगानी थी मुझे, तो उस गड़़़ में क्या हो गया ना, कि मैंने वो लगाई नहीं, तो डेली का मेरा होता ही, एक काम जीसा होता है ना, तो वो भी मेरा एक काम ही, किने मैं वो सुनू, लेकिन खेर में को न है, उस से कई ज्यादा पढ़ना भी जरूरी है, तो मैं पढ़ती भी हो, और सुनती भी हो, तो बस फिर इहां पर जो ना, मैं अपनी कीचन की जो डोट्स लगी हुई थी ना, इस सम मैंने क्लेन करके ले ली, ये सब कामे में थे ना, सुबे के होते है, एक्चुलिए लिग है, तो वही मेरी क्लीन अप चालू थी, और चूड़ा वगेरा ना, दो-तिन दिन से लाके रखा वा था, ऐसी पैकेटे खोड़ रहे और ले रहे खा रहे, तो आप देख सकते हो, आदे आदे ही पैकेटे चूड़े विफर के, तो वही मैं अभी सारी चीजे जो एना, कंट होंगा यहाँ तक के, ठैंक यू सो मच और शुक्रिया, इंशाला बहुत जल मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, अल्ला हाफीज बाए